प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को एक बार फिर लोगों से मन की बात की। मोदी ने कहा कि मुझे जनशक्ति पर अपार विश्वास है। मैं करीब एक साल से आपसे मन की बात कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि लोगों के द्वारा भेजे जा रहे लाखों पत्र मुझे काफी खुशी देते हैं। पीएम मोदी ने हर बार की तरह इस बार भी रविवार के रेडियो के जरिए अपने मन की बात की। पीएम ने कहा कि हमारा मंत्रालय लोगों के सुझावों को गंभीरता से लेता है और उनके पत्रों को पढ़कर काफी सीख लेता है।
मन की बात के लिए मैं लोगों से सुझाव मांगता था और शायद हर बार दो या चार सुझाव को ही हाथ लगा पाता था, लेकिन लाखों की तादाद में लोग सक्रिय होकर के मुझे सुझाव देते रहते थे। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी शक्ति है। वरना प्रधानमंत्री को संदेश दिया, माईगोव.in पर लिख दिया, चिट्ठी भेज दी, लेकिन एक बार भी हमारा मौका नहीं मिला तो कोई भी व्यक्ति निराश हो सकता है। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगा। हाँ, मुझे इन लाखों पत्रों ने एक बहुत बड़ा पाठ भी पढ़ाया। सरकार के अनेक बारीक कठिनाइयों के विषय में मुझे जानकारी मिलती रही और मैं आकाशवाणी को भी अभिनंदन करता हूँ कि उन्होंने इन सुझावों को सिर्फ एक कागज़ नहीं माना, एक जन सामान्य की आकांक्षा माना। उन्होंने इसके बाद कार्यक्रम किए, सरकार के भिन्नभिन्न विभागों को आकाशवाणी में बुलाया और जनता जनार्दन ने जो बातें कही थी उनके सामने रखी।
पीएम मोदी ने साथ ही कहा कि मैंने मन की बात में लोगों को सेल्फी विथ डॉटर का सुझाव दिया था। लोगों ने इसे गंभीरता से लिया और लाखों की संख्या में लोगों ने अपनी सेल्फी भेजी।
मैंने एक दिन ऐसे ही कह दिया था कि सेल्फी विद डॉटर, और सारी दुनिया अचरज हो गई। शायद दुनिया के सभी देशों से किसी न किसी ने लाखों की तादाद में सेल्फी विद डॉटर और बेटी को क्या गरिमा मिल गई। और जब वो सेल्फी विद डॉटर करता था तब अपनी बेटी का तो हौसला बुलंद करता था, लेकिन अपने भीतर भी एक कमिटमेंट पैदा करता था। जब लोग देखते थे उनको भी लगता था कि बेटियों के प्रति उदासीनता अब छोड़नी होगी। एक साइलेंट रिवॉल्यूशन था।
गैस सिलेंडर की सब्सिडी छोड़ने पर लोगों को धन्यवाद भी दिया।
एक बार मैंने मन की बात में कहा था, गरीब के घर में चूल्हा जलता है, बच्चे रोते रहते हैं, गरीब माँ क्या उसे गैस सिलेंडर नहीं मिलना चाहिए? और मैंने संपन्न लोगों से प्रार्थना की थी कि आप सब्सिडी सरेंडर नहीं कर सकते क्या? सोचिए, और मैं आज बड़े आनंद के साथ कहना चाहता हूँ कि इस देश के 30 लाख परिवारों ने गैस सिलेंडर की सब्सिडी छोड़ दी है और ये अमीर लोग नहीं हैं। एक टीवी चैनल पे मैंने देखा था कि एक रिटायर्ड टीचर, विधवा महिला, वो कतार में खड़ी थी सब्सिडी छोड़ने के लिए। समाज के सामान्य जन भी, मध्यम वर्ग, निम्न मध्यम वर्ग, जिनके लिए सब्सिडी छोड़ना मुश्किल काम है, लेकिन ऐसे लोगों ने छोड़ा। क्या ये साइलेंट रिवॉल्यूशन नहीं है? क्या ये जनशक्ति के दर्शन नहीं है? सरकारों ने भी सबक सीखना होगा कि हमारी सरकारी चौखट में जो काम होता है, उस चौखट के बाहर एक बहुत बड़ी जनशक्ति का एक सामर्थ्यवान, ऊर्जावान और संकल्पवान समाज है। सरकारें जितनी समाज से जुड़ करके चलती हैं, उतनी ज़्यादा समाज में परिवर्तन के लिए एक अच्छी कैटलिटिक एजेंट का रूप में काम कर सकती है।
पिछले एक वर्ष में खादी की बिक्री डबल हुई है।
मुझे खुशी तो तब हुई कि पिछले अक्टूबर महीने के पहले मेरी ये पहली मन की बात थी, तो मैंने गांधी जयंती का उल्लेख किया था और लोगों को ऐसे ही मैंने प्रार्थना की थी कि 2 अक्टूबर महात्मा गांधी की जयंती हम मना रहे हैं। एक समय था खादी फॉर नेशन, क्या समय का तकाजा नहीं है कि खादी फॉर फैशन? और लोगों को मैंने आग्रह किया था कि आप खादी खरीदिए, थोड़ा बहुत कीजिए। आज मैं बड़े संतोष के साथ कहता हूँ कि पिछले एक वर्ष में करीबकरीब खादी की बिक्री डबल हुई है।
करीब पचपन हजार से ज्यादा फोन कॉल्स आए।
मन की बात में इस बार मैंने एक नया प्रयोग करने के लिए सोचा। मैंने देश के नागरिकों से प्रार्थना की थी कि आप टेलीफोन करके अपने सवाल, अपने सुझाव दर्ज करवाइए, मैं मन की बात में उस पर ध्यान दूँगा। मुझे खुशी है कि देश में से करीब पचपन हज़ार से ज़्यादा फ़ोन कॉल्स आए, चाहे सियाचिन हो, चाहे कच्छ हो या कामरूप हो, चाहे कश्मीर हो या कन्याकुमारी हो, हिंदुस्तान का कोई भूभाग ऐसा नहीं होगा जहाँ से लोगों ने फ़ोन कॉल्स न किए हो।
सुभाष चंद्र बोस के परिवार से मिला।
गणेश चतुर्थी के दिन मुझे सेना के जवानों के साथ दो-तीन घंटे बिताने का अवसर मिला। जल, थल और नभ सुरक्षा करने वाले हमारी जल सेना हो, थल सेना हो या वायु सेना हो, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी। 1965 का जो युद्ध हुआ था पाकिस्तान के साथ, उसको 50 वर्ष पूर्ण हुए उसके निमित्त दिल्ली में इंडिया गेट के पास एक शौर्यांजलि प्रदर्शनी की रचना की है। मैं उसे चाव से देखता रहा।
गया था तो आधे घंटे के लिए, लेकिन जब निकला तब ढाई घंटे हो गए और फिर भी कुछ अधूरा रह गया। क्या कुछ वहाँ नहीं था। पूरा इतिहास जिंदा करके रख दिया है। एस्थेटिक दृष्टि से देखें तो भी उत्तम है, इतिहास की दृष्टि से देखें तो बड़ा एजुकेटिव है, और जीवन में प्रेरणा के लिए देखें तो शायद मातृभूमि की सेवा करने के लिए इससे बड़ी कोई प्रेरणा नहीं हो सकती है। युद्ध के जिन प्राउड मोमेंट्स और हमारे सेनानियों के अदम्य साहस और बलिदान के बारे में हम सब सुनते रहते थे, उस समय तो इतना फोटोग्राफ भी अवेलेबल नहीं थे, इतनी वीडियोग्राफी भी नहीं होती थी। इस प्रदर्शनी के माध्यम से उसकी अनुभूति होती है। लड़ाई हाजी पीर की हो, असल उत्तर की हो, चाविंदा की लड़ाई हो और हाजीपुर पास के जीत के दृश्यों को देखें तो रोमांच होता है और अपने सेना के जवानों के प्रति गर्व होता है। मुझे उन वीर परिवारों से भी मिलना हुआ, उन बलिदानी परिवारों से मिलना हुआ और युद्ध में जिन लोगों ने हिस्सा लिया था वे भी अब जीवन के उत्तर कालखंड में है, वे भी पहुँचे थे। और जब उनसे हाथ मिला रहा था तो लग रहा था कि वाह क्या ऊर्जा है, एक प्रेरणा देता था। अगर आप इतिहास बनाना चाहते हैं तो इतिहास की बारीकियों को जानना समझना जरूरी होता है।
पीएम ने इस दौरान बताया कि मेरे लिए ये सौभाग्य की बात है कि नेताजी के परिवार के देश विदेश में रहने वाले 50 लोग मुझसे मिलने आएँगे। आपको बता दें कि बिहार चुनाव के चलते इस कार्यक्रम को रोकने के लिए महागठबंधन ने चुनाव आयोग से अपील की थी, जिसके बाद चुनाव आयोग इससे सहमत नहीं हुआ था। Bureau report, D live news.